roofing शीट आज के टाइम पे काफ़ी इंपॉर्टेंट Construction मटेरियल जो है वो आपका बन गया है। आज के टाइम पे काफ़ी जो है इसका मोस्टली जो है आपका यूज़ किया जा रहा है आपका Construction के अंदर, लेकिन ज़्यादातर सिविल इंजीनियर्स को ये नहीं पता होता है कि आपका roofing शीट जो है कितने टाइप्स की आपका मार्केट के अंदर आपका अवेलेबल है। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित कटारिया, आप सभी का स्वागत है solitude education के यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है आपका roofing शीट, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं कि आपका कितने टाइप्स की roofing शीट जो है वो आपका Construction के अंदर आज के टाइम पे जो है आपका यूज की जा रही है। सभी को वन बाय वन डिस्कस करेंगे, सभी के आपके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के साथ हम लोग सब कुछ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमारी जो सीट है वो है आपका एसी सीट, जिसको आपका एस्बेस्टस सीट भी आपका जो है बोला जाता है। इमेज के अंदर आपको दिख रहा होगा कुछ इस तरह की आपका जो है ये सीट होती है। बेसिकली इनकी जो आपका मैन्युफैक्चरिंग की जाती है वो आपका सीमेंट के साथ में आपका जो एस्बेस्टस फाइबर्स होता है उसको मिक्स करके आपका जो है इस सीट की मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। इस सीट का आपका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि ये आपकी सीट जो है काफी हद तक आपका जो है थर्मल इंसुलेशन जो है वो आपका प्रोवाइड कराती है। तो अगर आपको कहीं पे ऐसी लोकेशन पे इस सीट को यूज करना है जहां पे आपको थर्मल इंसुलेशन की रिक्वायरमेंट है तो आप कम प्राइस के अंदर इस सीट को यूज कर सकते हैं, क्योंकि इस सीट का जो प्राइस होता है वो काफी कम होता है आपका एज कंपेयर टू जो आपका अदर आपकी सीट होती है। डिसएडवांटेजेस की बात करें तो सबसे बड़ा जो इस सीट का डिसएडवांटेज होता है वो ये होता है कि ये इजीली जो है आपका ब्रेक हो जाती है, मतलब इनको हैंडल करना थोड़ा सा आपका डिफिकल्ट होता है एज कंपेयर टू जो आपकी अदर सीट होती है। दूसरा आपका डिसएडवांटेज इसका ये है कि इनका जो वेट होता है वो बाकी जो मेरी सीट्स होती है उसके कंपैरिजन में इनका जो वेट होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इसके लिए हमें जो आपका स्ट्रक्चर तैयार करनी होती है वो भी आपका हैवी करनी होती है, तो हमारी जो ओवरऑल कॉस्टिंग होती है वो थोड़ा सा आपका इंक्रीज कर जाती है आपका जब हम इसकी स्ट्रक्चर को तैयार करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपका जीआई सीट, जो कि सबसे ज़्यादा वाइडली आपका यूज़ की जाती है। आपने ये बहुत जगह आपने देखी होगी, हो सकता है कि आपने अपने घर में भी अगर Construction कभी कराया होगा तो वहाँ पे भी आपने ये यूज़ की होगी। तो बेसिकली ये आपका जीआई की सीट होती है। इनका सबसे बड़ा जो डिसएडवांटेज होता है वो ये होता है कि ये जो सीट होती है ना आपका काफ़ी लाइट वेट होती है और बहुत ही हल्की होती है। तो नॉइज़ की प्रॉब्लम सबसे बड़ी रहती है। मान लो कि अगर मैंने किसी रूम में या कहीं पे इसको यूज़ किया हुआ है तो अगर आपका रेन आपका चल रही पड़ रही है या फिर आपका जो है आपका ओले वगैरह अगर पड़ रहे हैं तो उस केस में काफ़ी नॉइज़ जो है आपका वो आता है। इसके अलावा थर्मल इंसुलेशन इसमें बिल्कुल भी नहीं होता है आपका, तो ये हीट बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करती है। तो अगर आपने कहीं पे इनको यूज़ किया है और वहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी हाई है तो उस केस में नी-, अपने नीचे का जो टेम्परेचर है उसको काफ़ी इंक्रीज कर देती है। तो थर्मल इंसुलेशन की फैसिलिटी इस सीट के अंदर नहीं होती है। एडवांटेजेस की बात करें तो ईजिली अवेलेबल है, आपको हर जगह आपको मिल जाएगी।
एसी सीट आपको इतनी जल्दी अवेलेबल नहीं होएगी, लेकिन ये सीट जो है वो आपको बड़े आसानी से हर जगह आपको अवेलेबल है। साथ ही साथ बहुत लाइट वेट होने की वजह से जो हम लोग इसकी स्ट्रक्चर को जो कंस्ट्रक्ट करते हैं वो स्ट्रक्चर भी आपका काफ़ी लाइट वेट होता है और इनकी लाइफ भी काफ़ी ज़्यादा होती है और साथ ही साथ आपका जो कोरोजन की प्रॉब्लम होती है वो भी इसमें कम देखने को मिलती है। इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट सीट आती है कलर कोटेड सीट। बेसिकली ये भी आपका एक तरीके से जीआई सीट ही होती है आपका, लेकिन इसमें क्या होता है कि इसके ऊपर कलर जो है वो आपका कर दिया जाता है। अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टेक्सचर्स के अंदर आपको ये देखने के लिए मिल जाएगी, जैसा कि इमेज के अंदर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। इनका ज़्यादातर वेयर हाउसेज वगैरह के अंदर आपका यूज़ किया जाता है, या फिर आप थोड़ा सा लुक देना चाहते हो अपनी शेड वगैरह को तो उस केस में आप जो है इसको यूज़ कर सकते हो। बहुत सी जगह जो है Construction के अंदर आपको इसको टेम्परेरी बैरियर की तरह अगर हमें करना है, हमें फ्रंट से अपनी स्ट्रक्चर को कवर करना है, आपने देखा होगा बहुत जगह Construction चलता है और बाहर जो है एक टेम्परेरी स्ट्रक्चर जो है हम लोग जो है आपका इस तरह के जो आपकी सीट्स होती हैं उससे क्रिएट कर देते हैं, ताकि अंदर क्या एक्टिविटी चल रही है वो आपका पता नहीं चलता और हमारी जो बाउंड्री है वो भी आपका काफ़ी हद तक जो है आपका कवर हो जाती है। ये भी आपका काफ़ी लाइट वेट होती है और जिसकी वजह से हमें जो ओवरऑल स्ट्रक्चर्स है वो आपका लाइट वेट ही कंस्ट्रक्ट करना पड़ता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो कॉस्टिंग इनकी काफ़ी कम रहती है आपका। इनको आप अपने घर के अंदर भी काफ़ी आसानी से यूज़ कर सकते हो और कलर कोटिंग की वजह से आपका इनकी जो लाइफ स्पैन है वो भी आपका काफ़ी इंक्रीज हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है पीयूएफ सीट, ठीक है, पीयूएफ सीट बेसिकली इनको बोला जाता है। देखो जितनी भी जो आपकी सीट मार्केट के अंदर अवेलेबल है उनकी सबसे नेगेटिव जो पॉइंट है वो है आपका इंसुलेशन, ठीक है, वो आपका हमें थर्मल इंसुलेशन की फैसिलिटी नहीं प्रोवाइड कराती है। इसका सॉल्यूशन जो है वो आपका पीयूएफ सीट जो होती है वो प्रोवाइड कराती है। इसके अंदर क्या होता है, ऊपर भी आपका सीट होती है, नीचे भी आपका सीट होती है और बीच में एक जो है फिलर मटेरियल होता है जो कि हमें इंसुलेशन की फैसिलिटी जो है वो आपका प्रोवाइड कराता है। जैसे यहाँ पे भी आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ऊपर की साइड भी मेरा आपका यहाँ पे सीट है, बॉटम साइड में भी मेरा आपका सीट है और बीच में आपका जो है यहाँ पे एक थर्मल इंसुलेशन मटेरियल जो है वो आपका फिल कर दिया जाता है। ओवरऑल इसकी थिकनेस काफी इंक्रीज हो जाती है क्योंकि बीच में इसके फिलर मटेरियल जो है वो आपका फिल किया जाता है। इसका सबसे बड़ा जो एडवांटेज है वो ये है कि ये हमें थर्मल इंसुलेशन की फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड कराता है। तो अगर आप जीआई सीट यूज करना चाह रहे हैं, मतलब कोई ऐसे पोर्शन पे जहाँ पे आप Construction करा रहे हैं वहाँ पे आपको जीआई सीट लगाना है और लेकिन आपको इंसुलेशन भी वहाँ पे प्रोवाइड कराना है, तो ये सीट आपके लिए सबसे बेस्ट है। इन सीट के अंदर आपका क्या होता है कि यहाँ पे इंसुलेशन की फैसिलिटी जो है वो आपका अवेलेबल होती है। इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट आती है पॉलीकार्बोनेटेड सीट, ठीक है। कुछ इस टाइप की सीट आप सेड आपने देखी होगी, जनरली घरों के अंदर काफी यूज की जाती है, छोटी मोटी सेड लगाने के लिए या फिर बालकनी को कवर करने के लिए या फिर हमारा जो विंडो वगैरह होती है उसके आगे एक सनसेट टाइप लगाने के लिए, इस टाइप से ये सीट जो है वो आपका यूज की जाती है। एक तरीके से आपका ये पीवीसी का टाइप का ही मटेरियल होता है। इनका सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या होता है कि कुछ टाइम पीरियड के बाद इनका आपका जो ये कलर है वो आपका फेड हो जाता है। आप लाओगे किसी और कलर के और कुछ टाइम के बाद में एनवायरनमेंट की इफेक्ट की वजह से कलर जो है वो आपका डिफरेंट हो जाएगा। तो इनको रेगुलर मेंटेनेंस की ज़रूरत है और इनका जो लाइफ साइकिल होती है, जो इनका टाइम पीरियड होता है वो काफ़ी कम होता है, ठीक है। और आप इनके ऊपर चल भी नहीं सकते, मतलब इनकी लोड कैरिंग कैपेसिटी भी आपका कम होती है एज कंपेयर टू जो आपकी जीआई सीट है उसके कंपैरिजन में। तो इनका सबसे बड़ा ड्रॉबैक यही है आपका कि ये आपका हीट कि आपका जो इनका कलर होता है वो आपका टेक्सचर जो होती है वो आपकी चेंज हो जाती है। इसके बाद फिर आपका नेक्स्ट आती है पीवीसी सीट। ये टिपिकल आपका पीवीसी जो मटेरियल होता है मेरा, उससे आपकी बनी हुई होती है। ये भी आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के अंदर जो है वो आपका मार्केट के अंदर आपको मिल जाएंगी। तो आप जो है मार्केट के अंदर जब लेने जाए डिफरेंट डिफरेंट टेक्सचर्स के अंदर आपको ये मिल जाएगी। इन सीट्स का भी सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या है कि इनका जो कलर होता है वो कुछ टाइम पीरियड के बाद में आपका जो है क्या हो जाएगा, फेड हो जाएगा। मान लीजिए जैसे अभी ये आपका रेड कलर है, ठीक है, तो कुछ टाइम पीरियड के बाद में क्या होगा कि ये आपका हो सकता है कि व्हाइट हो जाए या फिर किसी अलग कलर शेड के अंदर ये आपको देखने के लिए मिल जाए। तो इसलिए इनका ये आपका सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। अब बात आती है कि अगर हमें शेड खरीदना है, मतलब अगर जो सीट्स हैं वो हमें आपका खरीदना है, मार्केट से परचेज करना है, तो हमें किन बातों का आपका ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले आती है आपका मटेरियल का वेट, कि आप जिस स्ट्रक्चर पे उसको यूज कर रहे हैं वो स्ट्रक्चर आपका हैवी है या फिर आपका लाइट है। तो अगर लाइट है तो आप लाइट सीट परचेज करिए, अगर हैवी है तो आप उस पर हैवी सीट, जैसे आपका एसी सीट है वो आप परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट आता है आपकी वेदर कंडीशन की, आप जिस एरिया में इसको यूज़ कर रहे हैं उस एरिया की आपका वेदर कंडीशंस आपका क्या है, क्या वहाँ पे काफ़ी स्नो होती है, क्या वहाँ पे रेनी आपका सीजन हमेशा रहता है, आपका विंटर ज़्यादा पड़ती है, आपका जो है हीट काफ़ी ज़्यादा पड़ती है। तो उस केस में जैसे मान लीजिए कोई ऐसा एरिया जहाँ पे आपको यूज़ करनी है जहाँ पे हीट काफ़ी ज़्यादा रहती है, तो उस केस में मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इंसुलेशन जो आपका पीयूएफ सीट होती है वो आप यूज़ करिए, क्योंकि आपको वो इंसुलेशन की फैसिलिटी प्रोवाइड कराती है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका कि कॉस्टिंग, कि आपका जो है बजट कितना है, आप कितना स्पेंड कर सकते हैं, आपकी जो पॉकेट है वो क्या अलाउ करती है आपका किसी पर्टिकुलर जो आप जिस पोर्शन में आपको सीट लगानी है उस पोर्शन के लिए आपके पास कितना बजट है। लास्ट में आता है आपका मेंटेनेंस की, आप जो शेड आप यूज बना रहे हैं, जो भी आप सीट यूज करना चाह रहे हैं, क्या आप रेगुलर मेंटेनेंस कर सकते हैं, या फिर मैं ऐसी जगह पे उसको यूज कर रहा हूँ कि जहाँ पे मेंटेनेंस कर पाना जो है वो काफ़ी डिफिकल्ट है, पॉसिबल नहीं है। तो ये चार बातें ध्यान में रख के ही आप जो है किसी भी जो सीट है वो आप परचेज करिए। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि जो हमारी सीट होती है उसकी क्वांटिटी कैसे निकाली जाए, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, इसके मेजरमेंट कैसे किए जाते हैं, आपका इसकी बिलिंग कैसे की जाती है, इससे रिलेटेड अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जाके जरूर आप मेंशन करना। जितने ज़्यादा ज़्यादा कमेंट आएंगे मैं इसके ऊपर जल्दी से जल्दी वीडियो जो है आपको प्रोवाइड कराने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.